प्रिय विद्यार्थियों और दर्शकों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और आपने मेरी टेस्ट सीरीज़ के लिए जितना उत्साह और जितना प्यार दिखाया है, सबसे पहले उसका हार्दिक धन्यवाद। और आज हम लोग ब्रह्मास्त्र टेस्ट सीरीज़ का पांचवा प्रश्न पत्र लेकर हाजिर हुए हैं और आइए देखते हैं आज की टेस्ट सीरीज़ में कौन-कौन से प्रश्न शामिल किए गए हैं। प्रिय विद्यार्थियों और दर्शकों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। सबसे पहले आप सभी का हार्दिक आभार, आपने मेरी टेस्ट सीरीज़ के लिए इतना उत्साह और इतना प्यार दिखाया है, एक बार पुनः हार्दिक धन्यवाद। और आज ब्रह्मास्त्र सीरीज़ का मैं पांचवा प्रश्न पत्र लेकर आपके सामने उपस्थित हूं। और आइए देखते हैं फटाफट आपका पहला प्रश्न स्क्रीन पर है, वो क्या कह रहा है। पहला प्रश्न ये कह रहा है, काले स्लेटी पाषाण की बनी नृत्यरत पुरुष आकृति। ध्यान से देखिएगा, काले स्लेटी पाषाण की बनी नृत्यरत पुरुष आकृति। यहाँ पर ये क्वेश्चन मार्क है, ये अभी बहुत क्लियर नहीं है कि ये पुरुष आकृति है या फिर ये किसी महिला की आकृति है। फिलहाल जिसकी पहचान जॉन मार्शल ने नटराज शिव के रूप में की है, ये कहाँ से मिलती है, ये कहाँ से मिलती है? तो ध्यान रखिएगा, इस प्रश्न का कभी भी जवाब आप मोहनजोदड़ो नहीं लगाएंगे। इसका सही जवाब है हड़प्पा। ध्यान रखिएगा, इस प्रश्न का सही जवाब हमेशा है हड़प्पा। जल्दबाजी में अगर आप मोहनजोदड़ो लगा देंगे तो गलती हो जाएगी, क्योंकि मोहनजोदड़ो से कांस्य नर्तकी की आकृति मिली है। वो कांसे की बनी हुई एक प्रतिमा है, कांस्य नर्तकी। ये प्रतिमा मोहनजोदड़ो के एच आर एरिया से मिली है। तो अब आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि जिसकी पहचान फिलहाल संदिग्ध है, लेकिन जॉन मार्शल जिसे नटराज शिव का आद्य रूप मानते हैं या प्रारंभिक रूप मानते हैं, वो हड़प्पा से मिलती है। और ये नृत्यरत पुरुष आकृति भले ही संदिग्ध है, लेकिन काले स्लेटी पाषाण की बनी हुई है। और आइए आज का अगला दूसरा प्रश्न हम लोग देखते हैं। आपका दूसरा प्रश्न वैदिक काल से है और इसमें कह रहा है किस मूल पाठ में भारतीय गणितीय लेखन से संबंधित प्राचीन साक्ष्य मिलते हैं।
गणित से संबंधित प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं? और चार ऑप्शन है, दिखाई पड़ रहा है और सही जवाब है श्रौत सूत्र। सही बात यह है, श्रौत सूत्र का एक उपविभाग है, एक अलग से उसी में समाहित पाठ है जिसको कहते हैं शुल्व सूत्र। और इस शुल्व सूत्र में मैं लिख दे रहा हूं, शुल्व सूत्र में विभिन्न यज्ञ वेदियों को बनाने से संबंधित ज्यामितीय आकृतियों का उल्लेख हुआ है। यानी कि वो ज्यामितीय आकृतियां, it means कि वो सर्किल है, वो त्रिभुजाकार है, वो चतुर्भुजाकार है। तो आप इस प्रश्न को सामान्य ढंग से ऐसे भी समझ सकते हैं कि रेखा गणित के प्राचीनतम साक्ष्य, रेखा गणित के प्राचीनतम संकेत किस भारतीय ग्रंथ में समाहित हैं, तो वो श्रौत सूत्र के उपविभाग शुल्व सूत्र में है। ठीक है, अगर श्रौत सूत्र विकल्प में दिया है और शुल्व सूत्र भी विकल्प में दिया है, तब आप श्रौत सूत्र नहीं चुनेंगे, शुल्व सूत्र चुनेंगे। ठीक है, और आइए देख लीजिए अगला और तीसरा प्रश्न क्या कह रहा है। तीसरा प्रश्न भी आपका वैदिक काल से है और ये कह रहा है निम्नलिखित अवतारों में कौन प्राचीन साहित्य में प्रजापति के रूप में वर्णित है? प्रजापति के रूप में वर्णित है और वो है वराह। और ये कथा आती है शतपथ ब्राह्मण में, शतपथ ब्राह्मण में ये कथा आती है जिसमें ये कहा गया कि ये बताइए जब पृथ्वी प्रलय में डूबी तो प्रजापति ने वराह का रूप धारण करके पृथ्वी का उद्धार किया। मैं आपको एक बहुत बेहतरीन प्रश्न यहाँ पे और डिस्कस कर देता हूँ। आप देख पा रहे होंगे कि अवतारवाद की सूक्ष्म संकल्पना कहाँ मिलती है। अवतारवाद की सूक्ष्म संकल्पना शतपथ ब्राह्मण में उल्लिखित है, जिसमें केवल इतना संकेत मिलता है कि प्रलय के समय प्रजापति ने वराह का रूप रखकर पृथ्वी का उद्धार किया। प्रजापति ने वराह का रूप रखकर पृथ्वी का उद्धार किया। तो आप ध्यान रखिएगा, ये प्रजापति वराह के रूप में है शतपथ ब्राह्मण में। और अगर आपसे स्पष्ट तौर पे इस प्रश्न को कहा जाए कि अवतारवाद की स्पष्ट संकल्पना कहाँ मिलती है, स्पष्ट शब्द अगर आपसे डिस्कस किया जाए तो वो श्रीमद् भगवद गीता है। अवतारवाद की स्पष्ट संकल्पना श्रीमद् भगवद गीता में मिलती है, जिसमें लॉर्ड कृष्णा ने खुद उद्घोषणा करी है, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत। फिर एक अगला श्लोक है, परित्राणाय साधूनाम विनाशाय च दुष्कृताम धर्म संस्थापनार्थाय संभवामी युगे युगे। मैं ही युगों युगों में अवतार लेता हूँ। लॉर्ड कृष्णा ऐसी उद्घोषणा कर रहे हैं। तो अगर आपसे ये प्रश्न पूछता है कि स्पष्ट संकल्पना अवतारवाद की कहाँ पर है, तो आपको जवाब देना है श्रीमद् भगवत गीता। और अगर आपसे पूछता है कि ये बताइए कि अवतारवाद की सूक्ष्म संकल्पना कहाँ मिलती है, तो जवाब है शतपथ ब्राह्मण। और अगला प्रश्न हम लोग डिस्कस करते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर फोर, अगला प्रश्न भी आप देख पा रहे हैं, वैदिक काल से जुड़ा हुआ प्रश्न है और ये कह रहे हैं कि ससरपरी और यातुधान निम्नलिखित में से क्या हैं? यातुधान और ससरपरी निम्नलिखित में से क्या हैं? अपकारी शक्तियां हैं, पतन की देवियां हैं, अफगानिस्तान में बहने वाली नदियां हैं, वनों की संरक्षक देवियां, तो इनको अरण्यानी कहा गया है, ये ध्यान रखिएगा। वन की देवी अरण्यानी है। अमरत्व की देवियां बिल्कुल गलत है। तो अब आप देख पा रहे होंगे एक ही विकल्प बच रहा है और ये है अपकारी, मतलब नुकसान करने वाली पतन की देवियां, और इसी में एक नाम मिलता है कृत्या का भी, आप ध्यान रखिएगा। एक नाम मुझे और याद आ रहा है, मैं बता देता हूं, और वो है निरृति। ये चार देवियां पतन की और अपकारी शक्तियां थीं जो लोगों को नुकसान पहुंचाती थीं। तो चार नाम हो गए आपके पास, यातुधान, ससरपरी, कृत्या और निरृति। ओके, अगला प्रश्न देखिए, पांचवा प्रश्न क्या कह रहा है। अगला पांचवा प्रश्न थोड़ा सा टेक्निकल है और गुप्त काल से संबंधित है। वो ये कह रहा है कि परम भागवत की उपाधि सर्वप्रथम किसने ली, किस गुप्त शासक ने सर्वप्रथम परम भागवत की उपाधि ली। नेट में ये प्रश्न पूछा गया है, बाद में अलग-अलग परीक्षाओं में भी ये प्रश्न आया है। और सामान्य तौर पे गुप्त वंश में सर्वप्रथम परम भागवत की उपाधि लेने वाला शासक था समुद्रगुप्त। आपको ये ध्यान रखना चाहिए, समुद्रगुप्त की परम भागवत की उपाधि उसके गया ताम्रपत्र अभिलेख में उल्लिखित है। गया ताम्रपत्र अभिलेख में इसकी उपाधि परम भागवत अंकित है। आप इसे नोट कर लीजिएगा। और एक बड़ी बात यह है कि अगर यहाँ पर समुद्रगुप्त विकल्प में नहीं है, तभी आप द्वितीय विकल्प के रूप में चंद्रगुप्त द्वितीय को चुन सकते हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय की उपाधि भी परम भागवत है। अब थोड़ा सा विवाद कभी-कभी इस टीजीटी और पीजीटी के कमीशन में प्रश्नों को लेकर के थोड़ा सा विवाद हो जाता है। फिलहाल सही तौर पर पहली बार परम परम भागवत की उपाधि लेने वाला गुप्त शासक समुद्रगुप्त है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। क्वेश्चन नंबर सिक्स आप देख लीजिए। लेनपूल कह रहा है किस मुगल बादशाह के लिए ये स्टेटमेंट है, एक ऐसा बादशाह जिसने अपनी युवा अवस्था के समय ही अपनी शहजादों और सूबेदारे, सूबेदारों वाली राजपोशाक फेंक कर एक फकीर के निकृष्ट वस्त्र धारण कर लिए। ऑप्शन बाबर, हुमायूं, औरंगजेब और बहादुर शाह प्रथम है, बताने की बहुत ज़रूरत नहीं है। और औरंगजेब है सादगी पसंद और चरित्रवान शासक, मुगल काल में सर्वाधिक चरित्रवान। अगर ये कहता है कि मुगल काल में सर्वाधिक चरित्रवान शासक कौन था तो वो औरंगजेब है, वो औरंगजेब है। और एक खास बात ये भी है, औरंगजेब को ही शाही दरवेश या जिंदा पीर जैसी उपाधियां दी गई हैं। ये वही शासक है जिसने कुरान की परंपराओं का बड़ी कट्टरता से पालन किया और मुस्लिम जनता के आचरण के निरीक्षण के लिए इसने एक नवीन पदाधिकारी मुहत्सिब की नियुक्ति की। मुहत्सिबों के बारे में भी आपसे पूछा गया है कि मुहत्सिब कौन थे, तो मुहत्सिब की नियुक्ति औरंगजेब ने करी है। और इन मुहत्सिबों का कार्य ये था कि ये मुस्लिम जनता के संदर्भ में इस बात का निरीक्षण करें कि लोग इस्लाम की परंपराओं का पूरी निष्ठा से पालन करते हैं या नहीं, पांच वक्त की नमाज पढ़ते हैं या नहीं, रोज़े रखते हैं या नहीं। फिलहाल अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन महाराजा रणजीत सिंह से संबंधित है। मैंने पहले ही आपको हिंट कर दिया। किसने कहा कि ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सभी धर्मों को एक ही निगाह से देखूं, इसीलिए ईश्वर ने मेरी एक आंख की रोशनी ले ली। और इस प्रश्न का संबंध महाराजा रणजीत सिंह से है। वास्तव में बचपन में महाराजा रणजीत सिंह की चेचक की वजह से एक आंख की रोशनी चली गई थी। और फिलहाल इस स्टेटमेंट के लिए ईश्वर चाहता था कि मैं सभी धर्मों को एक निगाह से देखूं और इसीलिए ईश्वर ने मेरी एक आंख ले ली। ये स्टेटमेंट महाराजा रणजीत सिंह से संबंधित है, वो स्वयं कहते हैं इस स्टेटमेंट को। अगला प्रश्न चेक कर लीजिए। राजेंद्र प्रथम के गंगा अभियान, इट मीन्स पूर्वी भारत के अभियान के समय पराजित बंगाल का शासक कौन था? तो वो शासक है महिपाल प्रथम। और इस अभियान के दौरान राजेंद्र प्रथम की सेनाएं बंगाल की खाड़ी तक जा पहुंची थी और वहां से गंगा का जल लेकर वापस आई थी। तो और यहाँ पर मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि राजेंद्र प्रथम की एक उपाधि है गंगई कोंड, ये हमेशा पूछा जाता है और ये उपाधि उसने पूर्वी भारत के अभियान के विजय के उपरांत धारण की थी।